तो फाइनली ब्रमास्त का टीजर आ गया है वो भी हॉलिवूड अंदाज में जिसमें कि टॉप लेवल के बीएफेक्स देखने को मिल जाते हैं और इसके बिजूड एफेक्ट्स भी काफी जादा सांदार है अपने आप में ही साथ इसका बेक्ग्राउंड म्यूजिक भी टॉप लेवल का चूस किया है मतलब कि टोटल मिला कर देखा जाए तो ये एक अलग टाइप का बॉलिवूड सिनेमा देखने को मिलने वाला है मतलब कि ये मूवी एक सस्पेंस थ्रिलर और एक जबरदस्ट एक्सन के साथ आ रही है जो आपको बैठे बिठाए गूसबम तक ला सकती है अब ग्रम मास्त के टीजर की कास्टिंग की बात करें तो भी अपने आप में बैस्ट है गड़बीर का पूरी इस मूवी में डीजे सिवा का रोल प्ले करने वाले हैं जिनका की बात में इंसियंट सस्त्रों के साथ पाला पड़ जाता है साथी कुछ सीन्स में उनका फायर के साथ कॉंबीनेशन देखने को भी मिल जाता है इसके अलावे टीजर में अभिताफ बच्चन को भी दिखाया गया है वो भी बलू लाइट वाली तलवार के साथ साथी इसमें अपने मासवाई मतलब की नागर जो भी बलू आईस के साथ दिखाया गया है और उनका रोल इस मूवी में एक आर्केलोजिस्ट का होने वाला है साथ इसमें आले वट को भी दिखाया गया है इसके अलावे एक बार फिर से नागें जिन्दा हो गई है I mean Moni Roy इस मूवी में बिलन के साइट से होने वाली मतलब वो में बिलन नहीं होने वाली है बिलन कोई और होने वाला है जिसको सस्पेंस में रखा गया है तो आपको टीजर कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर बताना वीडियो पसंदा यह तो वीडियो को लाइक कर देना सेयर कर देना और चैनल पर नए होते चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना